नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आप सभी से इस बहुत ही खूबसूरत कलरफुल लीव्स वाले पौधे croton के बारे में बात करने वाला हूं। croton जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, इसकी बहुत सारी वैरायटीज आती हैं अलग अलग सेप पत्तियों के, और साथ ही साथ इनकी पत्तियों के अंदर ये जो कलर वेरिएशन होता है ये अपने आप में देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। काफ़ी अट्रैक्टिव होती हैं इनकी पत्तियां और ये मोस्ट कॉमन प्लांट है, लगभग हर कहीं जो है लोग इसको लगाते ही हैं। इसकी पत्तियां जो हैं जो कलरफुल ये व्यू देती हैं वो अपने आप में गार्डन के अंदर या फिर इनको स्कूल, कॉलेज, पार्क्स ऐसी जगहों पर अगर लगाया जा रहा है तो वहाँ पर भी ये बहुत ही खूबसूरत लुक देती हैं। आज की अपने इस वीडियो में इस प्लांट की पत्तियों को कैसे हम ज़्यादा चमकदार और साथ ही साथ ये इनके ऊपर जो ये कलर वेरिएशन है, जो टेक्सचर है, ये कैसे बहुत ही खूबसूरत ला सकते हैं। साथ ही साथ जो है हम इनकी पत्तियों को कैसे गिरने से बचा सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ समस्या ये आती है कि उनके croton के प्लांट की पत्तियां जो हैं वो रुकती नहीं, गिरती रहती हैं। और होता क्या है कि ऐसा खूबसूरत जो इनकी पत्तियों के अंदर ये कलर वेरिएशन है ये भी नहीं मिल पाता है। तो लोग तमाम नुस्खे आजमाते हैं, लेकिन बहुत बार क्या होता है वो असफल रहते हैं। तो चलिए बहुत ही सिंपल वे में हम उन सारी ट्रिक्स को समझ लेते हैं जिनको अपनाने के बाद आपके प्लांट की भी पत्तियां गिरेंगी नहीं, खूब स्वस्थ और चमकदार होंगी और साथ ही साथ ऐसे ही कलरफुल टेक्सचर आपके प्लांट की भी पत्तियों पर निकल के आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी समस्या पत्तियां जो गिराने वाली है उस पर। पत्तियां जो है वो पहली कंडीशन जो है पत्तियां गिराने की कि जब हम नर्सरी से इस प्लांट को लेके आते हैं और रिपोर्ट करते हैं उसके तुरंत बाद ये प्लांट शॉक में जाता है और इसकी पत्तियां जो है वो गिरने लगती हैं। और कभी-कभार शॉक में नहीं भी जाता, पत्तियां बिल्कुल भी स्वस्थ नजर आती हैं और धीरे-धीरे करके पत्तियां गिर जाती हैं। पहला रीजन ये है कि आपका ये प्लांट जो होता है ये जिस वातावरण के अंदर भी रखा होता है उसके साथ अनुकूलन स्थापित करके रखता है, और जब हम इसकी जगह को बदल देते हैं तो ये शौक में चला जाता है और अपनी पत्तियों को गिराना शुरू करता है। नर्सरी के अंदर जब ये ढेर सारे पौधों के बीच में रखा होता है तो वहाँ का जो वातावरण होता है उसके साथ इसका अनुकूलन स्थापित हो जाता है, और जब हम इसको वहाँ से निकाल कर लेके आते हैं और इसको अपने गार्डन के अंदर रिपोर्ट करते हैं तो ये जो है तुरंत रिपोर्टिंग की वजह से शौक में चला जाता है। और होता क्या है कि ये पत्तियां अपनी गिराना शुरू कर देता है। कभी-कभार इसकी पत्तियां जो है पहले ढीली पड़ती हैं, उसके बाद गिरना शुरू होती हैं, और कभी-कभार तो ऐसा होता है कि पत्तियां बिल्कुल स्वस्थ होती हैं और अचानक गिरना शुरू हो जाती हैं। तो इस कंडीशन में आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी आप इस प्लांट को लेके आएँ तो अपने गार्डन के अंदर एक हफ्ते या फिर जो है दस दिन तक रख दीजिए और उसके बाद जो है रिपोर्ट कीजिए। अनुकूलन स्थापित कर लेगा तो वहाँ पर शौक वाली समस्या जो है वो कुछ हद तक कम हो जाएगी। दूसरी चीज़ जो है, नर्सरी के अंदर से जब हम इसको लेके आते हैं तो अक्सर ये पौधा चिकनी मिट्टी के अंदर लगा हुआ मिलता है। तो वहाँ पर होता क्या है कि वो जो चिकनी मिट्टी होती है वो रूट को बहुत तेजी के साथ जकड़ के रखती है, एक्स्ट्रा वाटर भी उसके अंदर होल्ड होता है और साथ ही साथ जो है रूट बाउंड भी हो जाता है हमारा प्लांट। और इस कंडीशन में कभी कभार जो है इसकी रूट्स जो होती हैं वो बाउंड होने की वजह से अच्छे से न्यूट्रिएंट्स हमारी मिट्टी के अंदर से नहीं ले पाती हैं और होता क्या है कि इसको अच्छे से न्यूट्रिएंट्स ना मिलने की वजह से ये ख़राब हो जाता है और पत्तियां अपनी धीरे धीरे करके गिराना शुरू कर देता है। और दूसरी कंडीशन में कभी कभार होता क्या है कि इसकी जो चिकनी मिट्टी होती है बहुत ज़्यादा मॉइस्चर को होल्ड कर लेती है और उस एक्स्ट्रा मॉइस्चर को होल्ड करने की वजह से जो है ये प्लांट रूट रॉटिंग का शिकार होता है और वहाँ पर भी जो है पत्तियाँ गिराना ये शुरू कर देता है। तो जब नर्सरी के अंदर से आप इस प्लांट को लेके आते हैं, अगर आप बरसात के मौसम में लेके आते हैं तो आप इसकी रूट्स को पूरी तरीके से ओपन करके फिर रिपोर्ट कीजिए। पहले एक आध हफ्ता रख दीजिए, उसके बाद रूट्स को अच्छे से ओपन करके चिकनी मिट्टी में या रेड मिट्टी में लगा हो तभी आपको ऐसा करना है, उसके बाद रिपोर्ट कीजिए। दूसरी चीज़ जो है, अगर आप रेनी सीजन के से इतर इस प्लांट को लेके आते हैं, लाइक विंटर में, समर में, तो उस टाइम पर इसकी रूट्स को पार्शियली ओपन कीजिए, पूरी तरीके से ओपन मत कीजिए। मैंने बार-बार आप सभी के साथ एक और वीडियो के अंदर ये चीज़ बताई थी। आप ऊपर से मिट्टी कुछ हद तक हटा लीजिए, आसपास से हटा, साइड साइड से हटा लीजिए और नीचे से हटा लीजिए। रूट्स को जब बाहर निकलने की जगह मिल जाएगी तो वो नई मिट्टी के अंदर जब चली जाएंगी तो चिकनी मिट्टी बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करेगी। रूट्स जब स्ट्रांग हो जाएंगी तो वहाँ पर जो समस्याएं दो मैंने दोनों बताई वो नहीं आएंगी। तो पहली समस्या पत्ती गिरने की ये है। दूसरी समस्या जो पत्तियां गिरने की आती हैं, होता क्या है कि हम लोग ओवर वाटरिंग कर देते हैं अपने पौधों के अंदर। हालांकि आपका ये पौधा जो है अपने इस वातावरण के अंदर भी इसको ह्यूमिडिटी पसंद होती है और मिट्टी के अंदर भी पसंद होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम इसको मिट्टी को बिल्कुल सौगी बना दें, इतना पानी दें। आपको अपने प्लांटर की मिट्टी को चेक करना है, उसके बाद अपने पौधे को पानी देना है, मॉइस्चर लेवल को मेंटेन करके रखना है। और रही बात वातावरण में ह्यूमिडिटी की, तो इसको आप ब्राइट सनलाइट के अंदर प्लेस कीजिए, डायरेक्ट सनलाइट में मत रखिए, या फिर ऐसी जगह पर आप रख सकते हैं जहां पर सुबह या शाम की एक आध घंटे की इसको धूप मिल जाए, बाकी पूरा दिन ये प्लांट आपका शेड में रहे। तभी आपका ये प्लांट जो होगा थोड़ा इसको ठंडक मिलेगी और इसकी पत्तियां जो हैं वो शॉक की वजह से गिरेंगी नहीं या तेज़ धूप की वजह से। अगर आपसे हो सके तो आप indoor plants जो आपके पास हों, जो ब्राइट सनलाइट पसंद करते हों, उनके साथ इसका ग्रुप बना के रखिए। इसको बहुत जल्दी जो है अपने आसपास के पौधों के साथ अनुकूलन स्थापित करना और साथ ही साथ वातावरण के अंदर से ह्यूमिडिटी भी पसंद होती है, तो दो काम आपको ये कर लेना है। अगला जो रीजन हो सकता है इसकी पत्तियां गिराने को कि आपका ये पौधा जो होता है इसको एसिडिक सॉइल पसंद होती है। एसिडिक सॉइल बनाने के लिए आप अपने पौधे की मिट्टी के अंदर जो है मार्च के अंदर अच्छे से पुरानी काउडंग कंपोस्ट दे सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो है आप नींबू का जो छिलका होता है उसको पानी के अंदर 48 घंटे भिगो कर रख दीजिए और उसके बाद जो है अपने प्लांटर की मिट्टी के अंदर जो है जब मिट्टी आपकी ड्राई साइड पे हो जाए तब आप जो है एज अ वाटरिंग उसको अपने प्लांट को प्रोवाइड कर दीजिए। आपके प्लांट की मिट्टी जो है एसिडिक हो जाएगी। कभी कभार होता क्या है कि मिट्टी का नेचर एसिडिक ना होने की वजह से आपका प्लांट जो है अपनी पत्तियों को गिराता है। विंटर के अंदर आपका ये पौधा जब पत्तियाँ गिराता है, होता क्या है कि इसको बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर भी नहीं पसंद होता है। जब टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है तो आपका ये प्लांट अपनी पत्तियाँ गिराना शुरू कर देता है। तो कोशिश ये कीजिए कि विंटर के अंदर आप इसको ऐसी जगह पर बरामदे वगैरह में रख दीजिए जहाँ पर इसको ब्राइट लाइट मिलती रहे और आपका ये प्लांट फॉग और ठंडक से बचा रहे। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन ये आते हैं कि मेरे प्लांट ने अपनी सारी पत्तियाँ गिरा दी हैं, अब नई पत्तियाँ कैसे आएंगी। तो उसके लिए अगर विंटर के अंदर पत्तियां गिराया है तो स्प्रिंग सीजन तक का वेट कर लीजिए। स्प्रिंग सीजन जैसे ही आता है आप अपने प्लांट को फुल सनलाइट के अंदर प्लेस कर दीजिए, मिट्टी की गुड़ाई करके उसके अंदर अच्छे से काउडंग कंपोस्ट दीजिए और पंद्रह दिन में एक बार जो है उसके अंदर आप जो है नींबू का जो मैंने लिक्विड फर्टिलाइजर बताया वो आप अपने प्लांट को देते रहिए। इसकी मिट्टी को एसिडिक बना के रखिए। और अगर विंटर के अलावा अदर सीजन में ऐसा हो रहा है तो वहाँ पर भी आपको यही सेम चीज़ करनी है। जब पत्तियाँ ना रहें तो आप फुल सनलाइट के अंदर भी प्लेस कर सकते हैं। जैसे ही पत्तियाँ आने लगें आप ब्राइट लाइट में लाकर रख लीजिए। तरीका आपको बिल्कुल यही अपनाना है। अब बात कर लेते हैं इनकी पत्तियों को स्वस्थ और चमकदार कैसे बनाया जाए। जैसा कि मैंने आप सभी को पहले ही बताया कि आपका ये पौधा जो होता है ये अपने वातावरण के साथ अनुकूलन स्थापित करके रखता है। तो करना क्या है कि बार-बार इसको हम अप, हमें अपने गार्डन के अंदर जो है इसका प्लेस बार-बार चेंज नहीं करना है। आप ब्राइट सनलाइट का एक ऐसा प्लेस चुन लीजिए जहां पर इसको अच्छे से रखकर अच्छी ग्रोथ मिल सके, अच्छा कलरफुल टेक्सचर मिल सके। तो ब्राइट सनलाइट इसको ज़रूर मिलनी चाहिए। और अगर आप इंडोर प्लेस कर रहे हैं तो खिड़की के पास रखिए जहां से धूप छन कर इसको मिलती रहे। और अगर ऐसा कोई जगह मिल जाए जहां पर सुबह शाम की एक आध घंटे की धूप मिल जाए तो और भी अच्छी बात है। ये कलरफुल टेक्सचर इनके ऊपर जो निकल के आता है ये इनको थोड़ी बहुत धूप मिलने की वजह से ही आता है। अगर धूप बिल्कुल नहीं मिलेगी तो ये ग्रीन ग्रीन पत्तियां बिल्कुल निकालेगा, ऐसा टेक्सचर आपको नहीं मिलेगा, ऐसी डिज़ाइन इस इनकी पत्तियों के ऊपर। जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इसकी जितनी भी पत्तियां हैं उतने कलर की हैं। नीचे पुरानी पत्तियां जो हैं वो कुछ डार्क है उनका कलर, फिर यहाँ पर कुछ हल्का है और ऊपर की देखिए कुछ अलग कलर की है। ऐसे ही इस पौधे के साथ है। तो करना क्या है कि हमको इसको ब्राइट सनलाइट के अंदर रखना है और ऐसी जगह पर रखना है जहां पर जो है इसको धूप छनकर मिलती रहे। सुबह शाम की धूप भी अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा है और बार-बार इसकी जगह को भी नहीं बदलना है। अगला काम जो करना है, मिट्टी को के नेचर को एसिडिक बना के रखना है। हमको अपने प्लांट को दो बार कंपोस्ट जरूर देना है।
एक बार मार्च में और दूसरी बार जो है जुलाई अगस्त में। और अगला जो काम करना है, हमें अपने प्लांट के ऊपर जब हम वाटरिंग करें तो इनकी पत्तियों के ऊपर मिस्टिंग कर दें, मतलब इनकी पत्तियों को धुल दें। हफ्ते में दो बार ऐसा कीजिए। और उसके बाद अगर हो सके तो आप इतने ढेर सारे प्लांट के साथ मैं तो नहीं कह सकता ये चीज़ आप बार बार कर सकते हैं, सिर्फ दो बार मिस्टिंग करेंगे तो उससे ही काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फिर भी अगर आपसे हो पाए तो जैसे ये बड़ी पत्तियों वाला जो पौधा है, इसको आप कॉटन के कपड़े से इसकी पत्तियों को अगर पोंछ देंगे तो ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। और अगला काम जो आपको करना है, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया, आपके इस प्लांट को जो है ह्यूमिडिटी पसंद होती है, मॉइस्चर पसंद होता है, तो आप अपने प्लांटर की मिट्टी को चेक करके जो है रेगुलरली वाटरिंग जो है वो करते रहिए ध्यान से। तो दोस्तों ये वो तरीके हैं जिनको अपनाने के बाद हमारे प्लांट के अंदर की पत्तियां जो हैं वो गिरेंगी नहीं और खूब अच्छे से चमकदार रहेंगी, खूबसूरत कलर टेक्सचर इनका जो है वो बना रहेगा। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.